नमस्कार दोस्तों, UniExams PCS पोर्टल पे आप सभी का स्वागत है। तो आज के सेशन में हम UPPCS कमीशन के द्वारा पूछे गए पिछले पाँच सालों में population, अर्बनाइजेशन और Census से जितने भी सवाल पूछे गए 2011 Census, उन सभी को क्वेश्चंस को हम देखेंगे, डिस्कस करेंगे एक एक करके। इससे पहले अगर बात करें तो आपने अगर पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं जिसमें हमने इंडिया के Census को डिस्कस किया, उसके बाद उत्तर प्रदेश, अगर आप यूपी pcs का एग्जाम दे रहे हैं तो आपके लिए वो दोनों वीडियोस बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उनसे सवाल पूछे जाते हैं। तो आप उन दोनों वीडियोस को सबसे पहले देखें, उसके बाद जो है ये पाँच साल के क्वेश्चंस लगा लेंगे तो आपका एक तरीके से पूरा ये होलिस्टिकली आपका टॉपिक कवर हो जाएगा। तो आज के क्वेश्चंस देखेंगे 2022 से लेके 2018 तक जितने भी सवाल Census से या अर्बनाइजेशन से पूछे गए थे उनको हम देखते हैं। तो आइए चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला सवाल क्या कहता है कि T Malthus propounded one of the most famous theories, जिसका नाम है the Malthusian theory, which is related to. जो टी माल्थस के द्वारा जो थियरी दिया गया था जिसका नाम है माल्थुसियन थ्योरी के नाम से जो फेमस है, वो किस चीज से रिलेटेड था? पहला है पॉवर्टी से, population से, अनएम्प्लॉयमेंट से या फिर इकोनॉमी से रिलेटेड था। तो माल्थुसियन थियरी की बात करें तो काफी फेमस थ्योरी इनके द्वारा दी गई है और वो population से जुड़ा हुआ थ्योरी है। ठीक, काफी फेमस थ्योरी दिया गया था इनके द्वारा। तो हमारा आंसर होगा इस क्वेश्चन का option B, that is population. तो माल्थ-, माल्थुसियन थियरी के बारे में बात अगर किया जाए तो इन्होंने कहा था कि जो population है हमारा वो एक्सपोनेंशियल ग्रोथ से बढ़ रहा है। एक्सपोनेंशियल ग्रोथ मतलब ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन, आपने मैथमेटिक्स में इसको पढ़ा होगा, एपी एंड जीपी। तो इनका कहना है कि जो population है वो ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन या अरिथमेटिक, सॉरी ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन के रेट से बढ़ रहा है। अगर आप इस ग्राफ को देखेंगे तो ये क्या है, एक्सपोनेंशियल ग्राफ है जो कि हमें population के बारे में बता रहा है। और जो रिसोर्सेज है या फूड सप्लाई है वो हमारा अरिथमेटिक प्रोग्रेशन में इंक्रीज हो रहा है, मतलब लीनियर ग्रोथ देखा जा रहा है। जैसे कि यहाँ पे ये क्या है, हमारा रिसोर्सेज का बढ़ता हुआ ग्राफ दिखाई दे रहा है। तो इनका कहना है कि जैसे ही एक पॉइंट ऐसा आएगा, चूंकि population हमारा तेजी से बढ़ रहा है एज कंपेयर टू रिसोर्सेज, तो एक पॉइंट के बाद जो रिसोर्सेज हैं उसको population क्रॉस कर देगा। ठीक है, तो उस पॉइंट के बाद से हमारा crisis, time of period of crisis शुरू हो जाएगा। तो इस क्राइसिस से बचने के लिए माल्थस ने दो एक तरीके से चेक्स बताए, जिनको कहा पॉजिटिव चेक्स और प्रिवेंटिव चेक्स। पॉजिटिव चेक्स क्या बताए इन्होंने कि जो हमारे हाथ में, हमारे इंसान के या ह्यूमन के हाथ में नहीं है, जैसे फेमाइंस हो गए, अर्थक्वेक हो गया, ठीक है, फ्लड्स हो गए, एपिडेमिक्स या वॉर हो गए, ठीक, तो इन सभी को इन्होंने पॉजिटिव चेक्स का नाम दिया। और प्रिवेंटिव चेक्स क्या है, जैसे लेट मैरिजेस, देर से शादी करना, फाइन, सेल्फ कंट्रोल अपने आप पे, कॉन्ट्रासेप्टिव्स का यूज करना या सिंपल लिविंग। ठीक, तो ये जो इन्होंने दो इंपॉर्टेंट चेक्स बताए थे जिससे कि population को कंट्रोल किया जा सकता है और ये जो क्राइसिस की बात की इन्होंने उससे बचा जा सकता है। फाइन, तो आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Which religious group in India has its highest urban population? इनमें से कौन सा रिलीजियस ग्रुप है जिसका अर्बन population सबसे ज्यादा देखने को मिलता है? जैन, बुद्धिस्ट, क्रिश्चियन या फिर हिंदू? तो यहां पे हम बात करें तो हमारा आंसर होगा ऑप्शन ए, जैन। जैन्स की अगर बात की जाए तो लगभग 78% या अप्रॉक्स कह सकते हैं हम 80% के अराउंड population, जैन की population वो अर्बन एरियाज में रहती है। ठीक, तो इसका आंसर हमारा हो जाएगा ऑप्शन ए। इसके बारे में हम अदर जो रिलीजन्स है उनके बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं कि किसका कितना अर्बन परसेंटेज देखने को मिलता है, अर्बन population. तो सबसे ज्यादा जैसे कि बताया कि जैन्स का जो कि 78.7% है, जो कि सबसे ज्यादा है। सेकंड नंबर पे हमारा आता है बुद्धिस्ट, कितना है 43%। और क्रिश्चियंस और मुस्लिम्स की बात की जाए तो लगभग इनका बराबर है, 40% के अप्रॉक्स देखने को मिलता है। उसके बाद हिंदू 29% और सबसे कम अर्बन population सिख्स का देखने को मिलता है, ठीक, जो कि 28% है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है consider the following cities of Uttar Pradesh and arrange, यहां पे आपको अरेंज करना है in descending order in terms of their population, इनके population के क्रम में लगाना है। ठीक, किस क्रम में? अवरोही क्रम में लगाना है आपको, डिसेंडिंग ऑर्डर में लगाना है। पहला है गाजियाबाद, कानपुर, आगरा, लखनऊ। ठीक है, तो किस सिटी का population सबसे ज्यादा है? तो यहां पे अगर हम बात करें, इसको हमने अपने जो उत्तर प्रदेश का Census है उसमें काफी डिटेल में डिस्कस किया है। इनके अलावा और भी जो सिटीज हैं उन सभी के बारे में हमने देखा। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन पे आते हैं, तो सबसे जो ज्यादा population देखने को मिलता है वो हमारा है कानपुर। तो ये सबसे पहले नंबर पे हमारा आ जाएगा। फाइन, कानपुर के बात करें तो सेकंड नंबर पे हमारा हो जाएगा लखनऊ, that is fourth. ठीक, ये हो गया। और लखनऊ के बाद तीसरे नंबर पे हमारा गाजियाबाद आएगा। फाइन, तो ये फर्स्ट और बचा हमारा आगरा, that is third. तो ये जो है सीक्वेंस कहां मिल रहा है हमें देखने को, 2 4 1 एंड 3। तो 2 4 1 एंड 3, ऑप्शन सी जो है हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका। ठीक, तो आइए बाकी के जो सिटीज हैं, जो मेजर सिटीज हैं उनकी हम बात कर लेते हैं, जो एग्लो अर्बन एग्लोमरेशंस है, ठीक है, नगरीय संकुलन, उनके बारे में हम देखते हैं। तो सबसे पहले हमारा कानपुर, जहां पे 2.92 मिलियन population देखने को मिलता है। सेकंड नंबर पे लखनऊ, थर्ड गाजियाबाद, फोर्थ है आगरा, जो कि सवाल में पूछा गया है, ये चारों। उसके बाद बचते हैं तीन, वाराणसी हो गया 1.44, वाराणसी के बाद मेरठ, देन आपका आखिर में आता है इलाहाबाद, ठीक है। आगे चलते हैं। अब है क्या, the idea of rurbanisation was elaborated by which of the following sociologist. किस, किस सोशियोलॉजिस्ट ने जो रूर्बनाइजेशन का आइडिया है वो दिया था? H Spencer, Yogendra Singh, G S Ghurye या फिर एम एन श्रीनिवास। तो यहां पे अगर हम बात करें तो जो हमारा आंसर हो गया रूर्बनाइजेशन का जो आइडिया है वो ऑप्शन सी जी एस घुर्रे के द्वारा दिया गया था, ठीक। इनको जो है कभी-कभी ये भी कहा जाता है कि he is the father of Indian sociology, ठीक है, क्या बोलते हैं, फादर ऑफ इंडियन सोशियोलॉजी, ठीक, इनको ये भी कहा जाता है। और अर्बनाइजेशन का क्या मतलब है? अर्बनाइजेशन ऑफ रूरल एरियाज, यहाँ पे माइग्रेशन देखने को नहीं मिलता है, यहाँ पे रूरल एरियाज जो है वो अर्बन फीचर्स को अडॉप्ट कर रहे हैं, ठीक है, चाहे वो लाइफस्टाइल की बात हो या सेटलमेंट्स की बात हो, ठीक। प्रीडोमिनेंटली क्या देखा जाता है कि रूरल एरियाज में एग्रीकल्चरल इकोनॉमी देखने को मिलती है, ठीक है, लो लेवल ऑफ लाइफस्टाइल देखने को मिलता है। तो इन सभी में क्या है, अब बदलाव देखने को मिल रहा है, उसी को इन्होंने रूर्बनाइजेशन का आइडिया नाम दिया है कि ये क्या एक हाइब्रिड फॉर्म है, ठीक। तो क्या है, it is a process of rural transformation, rural areas का ट्रांसफॉर्मेशन होना, इसी को रूर्बनाइजेशन कहा जा रहा है, ठीक। तो यहां पे अगर हम देखें, इट इज एन अप्रोच, ये हमें बताता है इंडिया में अर्बनाइजेशन को समझने में हेल्प करता है ये आइडिया, ठीक है। तो क्या कहते हैं ये, it is a process of altering rural forms with urban patterns. Rural forms जो है या रूरल जो एरियाज है उनको, उनमें बदलाव देखा जा रहा है, किस तरीके का अर्बन पैटर्न्स में जो चेंजेस देखने को मिलता है, ठीक। लाइफस्टाइल हो गया हमारा, ठीक है, which creates a new hybrid rurban forms, जिसको हम नया एक हाइब्रिड फॉर्म के नाम से ब-, जान रहे हैं, जिसका नाम है रूर्बन, मतलब रूरल प्लस अर्बन का मिक्सचर यहाँ पे देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Demographic dividend is, demographic dividend क्या है इनमें से? वर्किंग population ऑफ 15 टू 59 इयर्स या फिर 14 टू 50 इयर्स या 0 टू 6 इयर्स का जो population है, या वर्किंग population ऑफ एबव 60 जो 60 साल से ऊपर है। तो डेमोग्राफिक डिविडेंड की बात करें तो ये रिप्रेजेंट करता है हमारा वर्किंग एज population. किसके बारे में बताता है?
वर्किंग एज population के बारे में हमें बताता है। तो अगर हम बात करें वर्किंग एज population नॉर्मली कब देखा जाता है, किस एज के बीच में, कौन सा एज ग्रुप यहाँ पे काफी जो है आसानी से आइडेंटिफाई कर सकते हैं इजीली, अगर आपको नहीं भी पता है तो भी आप पता लगा सकते हैं। तो 15 टू 59 इयर्स का जो ड्यूरेशन है, जो टाइम पीरियड है, ठीक है, इसको हम बोलते हैं वर्किंग population, ठीक। और यही हमारा क्या है, डेमोग्राफिक डिविडेंड है। और इंडिया की अगर बात करें डेमोग्राफिक डिविडेंड के बारे में, तो करंटली इंडिया का क्या है, 62.5% जो population है वो इस एज ग्रुप के बीच में लाई कर रहा है, जो कि एक तरीके से वन ऑफ द हाईएस्ट है पूरे वर्ल्ड में, ठीक है। तो इंडिया इसका फायदा उठा सकता है अपने इकोनॉमी को डेवलप करने के लिए, ठीक है, और बेहतर ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए, इंडिया के डेवलपमेंट के लिए। और ये जो population है, जो डेमोग्राफिक डिविडेंड है, ये कब तक रहेगा? ये हमारा 2036 तक, 2036 तक ये बढ़ता रहेगा। ये इसका पीक टाइम है। 2036 के बाद हमारी जो डेमोग्राफिक डिविडेंड है वो घटना शुरू हो जाएगा। तो अब से 2036 तक हम जितना ज्यादा फायदा उठा सकें अपने डेमोग्राफिक डिविडेंड से, उतना ही हमारे देश के लिए बेहतर होगा, ठीक। आगे चलते तो इसका आंसर क्या होगा? Option A will be the answer. Next question, अब हम बात करेंगे 2021 के। अभी जो हमने क्वेश्चंस देखे ये 2022 में पूछे गए थे, पिछले साल के, जस्ट प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस देखे। अब 21 के देखते हैं सवाल। एज पर Census 2011, 2011 के Census की बात कर रहा है, which of the following is the most populous state of India? बिल्कुल आसान सा सवाल है, बिहार, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र या फिर उत्तर प्रदेश। तो जैसा कि हम सब जानते हैं कि उत्तर प्रदेश का population सबसे ज्यादा है इंडिया में, ठीक है, सभी राज्यों में कितना है अप्रॉक्स अगर बात करें तो 20 करोड़ देखने को मिलता है, या 19.98 करोड़ या 20 करोड़ हम कह सकते हो। आंसर क्या होगा इसका? Option D. आगे बढ़ते हैं। India, in India the first municipal corporation was set up in which among the following? India में पहला जो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन सेटअप किया गया था वो कहां पे किया गया था? कलकत्ता में, मद्रास, बॉम्बे या फिर दिल्ली में? तो आंसर हमारा होगा इसका ऑप्शन बी, मद्रास में जो है इंडिया में, इंडिया का पहला जो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन है वो सेटअप किया गया था, स्थापित किया गया था, ठीक। ईयर की अगर बात की जाए तो 1687 में, it was set up in 1687 में, और 1688 में इसका इनॉग्रेशन किया गया था, ठीक।
1668 में इनॉग्रेशन किया गया था और 87 में इट वाज सेटअप। तो आंसर होगा हमारा ऑप्शन बी। आगे चलते हैं, which one of the following is known as acceleration stage in the urbanization curve. Urbanization curve के बारे में पूछा जा रहा है कि इनमें से कौन सा स्टेज, पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा, को हम एक्सेलरेशन स्टेज के नाम से जानते हैं। इसके बारे में भी हमने अपने population Census की जो वीडियो है, सेशन है, उसमें अच्छे से पूरा डिटेल में डिस्कस किया था। ठीक, तो यहाँ पे अगर हम बात करें एक्सेलरेशन स्टेज की, तो ये हमारा सेकंड स्टेज आता है। सेकंड स्टेज को हम इस नाम से जानते हैं। ठीक है, अर्बनाइजेशन कर्व की बात करें, किसने ये कर्व दिया था? This curve was given by Kingsley Davis. ठीक, किंग्सले डेविस के द्वारा दिया गया था और इसमें तीन स्टेजेस देखने को मिलते हैं, न कि चार। तीन स्टेजेस हमें देखने को मिलते हैं। और इंडिया की अगर बात की जाए, इंडिया कौन से स्टेज में है, तो इंडिया एक्सेलरेशन स्टेज में आता है। ठीक है, इंडिया हमारा सेकंड स्टेज में है, that is acceleration stage. ठीक बात, तो आइए इस कर्व के बारे में देखते हैं हम। ये हमारे वो तीन स्टेजेस हैं जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं। तो यहाँ ये हमारा फर्स्ट स्टेज हो गया, that is initial stage बोलते हैं इसको। ये हमारा हो गया सेकंड स्टेज जिसको हम एक्सेलरेशन स्टेज के नाम से जान रहे हैं, और ये हो गया हमारा थर्ड स्टेज, ठीक है, जिसको टर्मिनल स्टेज के नाम से जाना जाता है। किंग्सले डेविस साहब ने इस ग्राफ, इस अर्बनाइजेशन कर्व को के बारे में हमें बताया था। ठीक है, तो यहाँ पे इनिशियल स्टेज में क्या देखने को मिलता है? इनिशियल स्टेज में हमारा ट्रेडिशनल सोसाइटी हम देखते हैं, रूरल, ज्यादातर रूरल सोसाइटी देखी जाती है। और उसके बाद एक्सेलरेशन स्टेज में क्या होता है, इन्वेस्टमेंट्स इंक्रीज होते हैं ह्यूमन कैपिटल में, ठीक है, इन्वेस्ट किया जाता है और उससे ग्रोथ एंड डेवलपमेंट में बढ़ोतरी देखी जाती है या इंप्रूवमेंट देखा जाता है, तो वो एक्सेलरेशन स्टेज है। इसके बाद एक सैचुरेशन पॉइंट आता है, ठीक है, जहां पे टोटल population अगर किसी कंट्री का देखा जाए, ग्रोथ रेट उस total population is equal to total urban population, दोनों का ग्रोथ रेट समान होता है, ओवरऑल population और अर्बन population. ठीक, तो ये कंसेप्ट दिया गया था किंग्सले डेविस के द्वारा। आगे चलते हैं, with reference to birth rate which of the following statement is या आर करेक्ट। बर्थ रेट से रिलेटेड स्टेटमेंट है, कौन सा इसमें से करेक्ट है? Urbanization helps in reducing birth rate. Urbanization जो है हेल्प करता है इन रिड्यूसिंग बर्थ रेट।
ठीक, दूसरा स्टेटमेंट देखा जाए तो high literacy rate is directly related to low birth. High literacy rate directly related है किससे? लो बर्थ रेट से। तो यहाँ पे अगर देखा जाए कि अर्बनाइजेशन हेल्प करता है किसी तरीके से, चाहे वो डायरेक्ट या इनडायरेक्ट तरीके से बर्थ रेट को कंट्रोल करने में या कम करने में। क्योंकि अर्बनाइजेशन बढ़ता है तो लोग क्या होते हैं, एक तरीके से एजुकेशन भी बढ़ता है और जो एक तरीके से इन्फ्लेशन है वो ज़्यादा बढ़ती है, महँगाई बढ़ती है, तो जो कपल्स हैं वो नंबर ऑफ जो ऑफस्प्रिंग है वो कम प्रोड्यूस करते हैं, कम बच्चे वो पैदा करते हैं। ठीक, तो उस तरीके से कहीं ना कहीं बर्थ रेट में कमी देखने को मिल रही है। और एजुकेशन तो डायरेक्टली देखा जाता है, ऐसा देखा जाता है कि डायरेक्टली रिलेटेड है लो बर्थ रेट से। ठीक, तो दोनों ही स्टेटमेंट हमारे यहाँ पे क्या है, करेक्ट है। तो आंसर हमारा क्या होगा, option C, both one and two are correct. ठीक, आगे चलते हैं। Which of the following state has the lowest density of population as per census 2011? ये भी आसान सा सवाल है, पूछा गया जो Census से। हिमाचल प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, वेस्ट बंगाल या मिजोरम, बताइए इसमें से किसका population डेंसिटी सबसे कम है? इसके बारे में हम बात कर चुके हैं। ठीक, तो यहाँ पे अगर हम देखें तो ऑप्शन बी अरुणाचल प्रदेश, इसका population डेंसिटी जो है सबसे कम देखा गया है, जो कि अगर नंबर्स के अगर फिगर्स में बात करें तो सिर्फ 70 पर स्क्वायर किलोमीटर में कितने लोग रह रहे हैं, 17 लोग सिर्फ रह रहे हैं, जो कि सबसे कम है इंडिया में। फाइन, आगे चलते हैं। What should be the total fertility rate of a population in order to reach replacement level of fertility? ठीक, प्रजनन के प्रतिस्थापन स्तर तक पहुँचने के लिए जनसंख्या की कुल प्रजनन दर या टीएफआर क्या होनी चाहिए? ऑप्शन ए एक, 1.6, 2.1 या फिर 2.3। तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो जो टोटल फर्टिलिटी रेट होनी चाहिए in order to achieve the replacement level of fertility, वो क्या है? हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 2.1, ये हमारा सही उत्तर होगा। ठीक, तो अगर इंडिया की अगर हम बात करें कि इंडिया में इंडिया ने इस टारगेट को अचीव कर लिया है, 2.1 जो है पहले ही अचीव कर लिया था। और जो लेटेस्ट जो है नेशनल हेल्थ सर्वे आया था, जो कि मिनिस्ट्री ऑफ, अगर बात करें ministry of health and family welfare के द्वारा लाया जाता है, fifth cycle of the report, उसमें बताया गया कि इंडिया ने जो इसको 2.0 तक जो है कम कर लिया, इससे भी रिड्यूस कर लिया है। फाइन, जो आइडियल जो कंडीशन जो रिप्लेसमेंट रेट बताया जाता है वो है 2.1। ठीक है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा हमारा 2.1। ठीक, तो यहाँ पे अगर हम बात करें national family health survey report जैसे जिसके बारे में हमने बात किया कि fifth cycle of report, India का जो फर्टिलिटी रेट है it has declined from 2.2 इन 2015-16 में कितना था, 2.2 था, और 2019 से 21 के बीच में ये 2.0 हो गया, जो कि कम हो गया। फाइन, तो ये हुआ हमारा total fertility rate. Total fertility rate क्या होता है इसके बारे में अगर टीएफआर के बारे में अगर हम बात करें तो एक नॉर्मल जो एक तरीके से फीमेल होती है उसका रिप्रोडक्टिव एज क्या माना जाता है, 15 टू 49 इयर्स, ये रिप्रोडक्टिव एज माना जाता है नॉर्मल या आइडियल कंडीशन में। ठीक, तो ये हमारा होता है ऑनसेट ऑफ मेंस्ट्रुअल साइकिल और यहाँ पे जो है मेनोपॉज। ठीक, मेंस्ट्रुअल साइकिल का शुरू होना। ठीक है, तो इस बीच में कोई पर्टिकुलर जो फीमेल है या वुमेन है वो कितने बच्चे पैदा करती है उसी को हम टोटल फर्टिलिटी रेट कहते हैं। ठीक, तो ये होता हमारा टीएफआर। फाइन, इंडिया जो कि आइडियल कंडीशन में हमने क्या बताया कि 2.1 होना चाहिए और इंडिया इसको अचीव कर चुका है, बल्कि इंडिया इससे भी कम करके 2.0 कर लिया इंडिया ने। ठीक है, आगे चलते हैं। Kanpur and Lucknow cities of UP Uttar Pradesh became million cities, million city, cities as per the census of India in the year. किस साल में उत्तर प्रदेश के कानपुर और लखनऊ नगर किस भारतीय जनगणना वर्ष में दस की, दस लाखीय नगर बने? ठीक, 1951 या फिर 1951 एंड 1961, 61 एंड 71, 71 एंड 81, काफी क्लोज ऑप्शंस आपको यहाँ पे दिया गया है, ये फंसाया गया है। इस तरीके के क्वेश्चंस नॉर्मली हम नहीं करके जाते, बट चूँकि ये प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए हैं तो इसको हम ध्यान में रख ले। ठीक, खासकर से अगर कानपुर और लखनऊ की बात किया जाए तो कानपुर जो है हमारा 1971 में जो है इस लिस्ट में इसको ऐड किया गया था। ठीक, मिलियन सिटीज के लिस्ट में, और लखनऊ को हमारा 1981 में ऐड किया गया था। तो ये ऑप्शन सी हमारा सही उत्तर हो जाएगा। ठीक, अगर याद करने की बात किया जाए तो कानपुर की बात अगर करें तो के हमारा अल्फाबेटिकल ऑर्डर में पहले आता है, उसके बाद एल देखने को मिलता है। तो ये हमारा हो जाएगा 71, ये हो गया हमारा 81। तो इस तरीके से इन दोनों को आप याद कर सकते हैं। ठीक है, चूँकि ये पिछले साल पूछे गए तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, क्योंकि मे भी इसको अगले साल फिर रिपीट कर दे, ऐसा हो सकता है, ऐसा देखा भी जाता है UPPCS के पेपर्स में। Next question, dependency ratio in India is declining because. Dependency ratio या निर्भरता अनुपात जो है इंडिया में डिक्लाइन कर रहा है, डिक्रीज कर रहा है, उसका क्या कारण है मुख्य? Population of 0 to 14 years is relatively high, ठीक, जो 0 टू 14 इयर्स का population है वो काफी ज्यादा है इस वजह से, ठीक, या फिर population of 60 years and above is relatively high, ठीक है, इज रिलेटिवली हाई, या population of 15 to 59 years is relatively high, या population of 0 to 14 and 60 years together, 60 years and above together are relatively high. तो यहाँ पे अगर हम बात करें, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा, 10 होगा, ठीक। सबसे पहले तो इसको हम 10 कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो आंसर हमारा होगा कि population of 15 to 59 years is relatively high, इसी वजह से जो डिपेंडेंसी रेशियो है इंडिया में उसमें कमी देखी जा रही है। ऐसा क्यों? क्योंकि ये जो एज ग्रुप है population का, इसको हम क्या बोलते हैं, डेमोग्राफिक डिविडेंड के नाम से जानते हैं, मतलब वर्किंग एज population. क्योंकि ये population ज्यादा है इस वजह से डिपेंडेंसी रेशियो ज्यादा हो रही, ज्यादा कम देखने को मिल रही है, ठीक। तो इसका उत्तर हो जाएगा option C. Natural growth of population is the outcome of which of the following? Natural growth rate, growth जो है population का वो किसकी वजह से होता है, किस कारणवश होता है? Crude birth rate, crude death rate, migration या फिर मैरिजेस। तो यहाँ आपको चार, चार ऑप्शंस दिए गए हैं, ठीक है। तो इनमें से अगर हम बात करें तो natural growth rate population, growth of population के लिए जो रिस्पॉन्सिबल है फैक्टर वो है crude birth rate and crude death rate, ठीक। ये दोनों जो है नेचुरल ग्रोथ रेट के ग्रोथ के population के ग्रोथ में फैक्टर्स नहीं काउंट किए जाएँगे। तो आंसर हो गया हमारा A and B will be our answer, that is D हो हो जाएगा हमारा उत्तर, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें नेचुरल population ग्रोथ, ये जैसा कि हमने बात किया बर्थ रेट और डेथ रेट की वजह से होता है, ठीक। और इसका इन दोनों का जो डिफरेंस होता है वही हमारा नेचुरल population ग्रोथ रेट देखा जाता है। अगर डेथ रेट ज्यादा है बर्थ रेट से तो उस केस में हमारा जो नेचुरल ग्रोथ रेट हो जाएगा वो नेगेटिव हो जाएगा, और अगर बर्थ रेट ज्यादा है तो नेचुरल ग्रोथ population ग्रोथ वो पॉजिटिव साइड में हमें देखने को मिलेगा, ठीक। और क्रूड बर्थ रेट क्या होता है? क्रूड बर्थ रेट क्या होता है? Total number of live births per thousand जो है population in a given year, किसी, किसी साल में, ठीक है, total number of live births per thousand population. उसी तरह से डेथ रेट क्या हो जाएगा? Total number of deaths per thousand population in a given year, ठीक। तो ये हमारा बर्थ रेट और डेथ रेट के बारे में। अब बात करते हैं हम which of the following states is ranked economically at the top but lowest on the basis of sex ratio. कौन सा स्टेट या राज्य ऐसा है जो इकोनॉमिकली तो ऊपर देखने को मिलता है रैंकिंग में, बट सेक्स रेशियो की बात आती है तो वो काफी नीचे है, या इनफैक्ट इंडिया में सबसे नीचे है।
मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, वेस्ट बंगाल या फिर हरियाणा। तो इसका जो आंसर होगा, सेक्स रेशियो सबसे ज्यादा कम कहाँ पे है? हरियाणा स्टेट की बात की जाए तो ये इकोनॉमिकली जो है एक तरीके से ऊपर आता है लिस्ट में, और सेक्स रेशियो इसका सबसे कम है इंडिया में, ठीक है, 879 के अराउंड इसका सेक्स रेशियो देखने को मिलता है। फाइन, तो ये हमारा उत्तर हो जाएगा। आगे देखते हैं, which of the following districts of Uttar Pradesh has the lowest female literacy rate? Lowest female literacy rate 2011 census के हिसाब से कौन से राज्य में देखने को मिलता है? रामपुर, बलरामपुर या फिर श्रावस्ती या बहराइच। तो यहाँ पे हम बात करें तो श्रावस्ती जो जिला है उत्तर प्रदेश का, ठीक है, नॉर्दर्न बॉर्डर जो कि नेपाल के साथ इसका बॉर्डर लगता है, यहाँ पे फीमेल लिटरेसी रेट सबसे कम देखने को मिलता है, ठीक, तो ये हमारा उत्तर हो जाएगा। श्रावस्ती के बाद अगर बात करें तो बलरामपुर हमारा आ जाता है, उसके बाद बहराइच देखने को मिलता है, ठीक। According to 2011 census, 2011 census, which of the following states has the lowest child sex ratio? Lowest child sex ratio in both rural and urban areas. कौन सा ऐसा राज्य है जहां पे चाहे आप अर्बन एरियाज की बात करें या रूरल एरियाज की बात करें, दोनों ही केसेस में सबसे कम चाइल्ड सेक्स रेशियो देखने को मिलता है। चाइल्ड सेक्स रेशियो मतलब 0 टू 6 जो population एज ग्रुप है इसकी बात की जा रही है, ठीक है। उत्तर प्रदेश, केरला, हरियाणा या फिर जम्मू एंड कश्मीर। तो यहाँ पे जो हमारा आंसर होगा, हरियाणा स्टेट एक ऐसा स्टेट है जहां पे रूरल और अर्बन दोनों केसेस में चाइल्ड सेक्स रेशियो है वो सबसे कम देखने को मिलता है। अगर बात करें अगर हम रूरल एरिया की तो ये 835 है, फाइन, और अर्बन एरिया की अगर हम बात करें तो ये कितना है, 832 ये पर थाउजेंड जो है मेल्स देखने को मिलता है, फाइन। आगे देखते हैं, according to 2011 census which of the following states has the largest rural population? Largest rural population किस राज्य में देखने को मिलता है? मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, पंजाब या फिर उत्तर प्रदेश। तो यहाँ पे जो हमारा आंसर होगा ऑप्शन डी, उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा रूरल population देखा जाता है। अगर नंबर्स में बात करें तो ये लगभग 15.5 करोड़ देखने को मिलता है, जबकि उत्तर प्रदेश की population कितना है, 20 करोड़, उसमें से 15 करोड़, 15.5 करोड़ जो population है वो रूरल एरियाज में रहते हैं, लगभग 77%, ठीक है, मोर देन 77% इनफैक्ट अगर हम देखें तो। आगे देखते हैं, according to UN Department of Economic and Social Affairs, that is UN DESA, What percentage of world's population, total population is currently living in urban areas? इस पर्टिकुलर डिपार्टमेंट यूनाइटेड नेशंस का जो डिपार्टमेंट है, department of economic and social affairs, इसके हिसाब से वर्ल्ड में कितने परसेंटेज ऑफ population वो अर्बन एरियाज में रहते हैं, ठीक, 25, 35, 45 या फिर 55। तो यहाँ पे अगर हम बात करें इस पर्टिकुलर रिपोर्ट के हिसाब से जो कि 2018 में रिलीज किया गया था, ये कहता है कि 55% जो वर्ल्ड का population है वो अर्बन एरियाज में रहता है, देखने को मिलता है। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक। तो इस रिपोर्ट के बारे में कुछ और डिटेल्स अगर बात किया जाए तो ये रिपोर्ट कहता है कि यही 55% जो अभी देखा जा रहा है करंटली, 2050 तक ये परसेंटेज बढ़ के हमारा कितना हो जाएगा, 68% हो जाएगा, ठीक है, 55% से 68% हो जाएगा। और जो इंक्रीमेंट होगा इस बीच में वो ज्यादातर जो कुछ ही देशों में इंक्रीमेंट, मैक्सिमम इंक्रीमेंट जो होगा वो कुछ ही देशों में होगा। और वो कौन से कंट्रीज होंगे, जो डेवलपिंग कंट्रीज है। फॉर एग्जांपल अगर बात करें तो इंडिया, चाइना और नाइजीरिया, ये तीनों कंट्रीज मिला के 35% population जो इंक्रीमेंट देखा जाएगा वो इन्हीं देश में होगा, ठीक है। अर्बन population की बात हो रही है बिटवीन 2018 से 2050 के बीच में। तो बात करें कि सबसे जो अर्बनाइज्ड, सबसे ज्यादा या मोस्ट अर्बनाइज्ड रीजन है वर्ल्ड में वो कौन सा, या कॉन्टिनेंट के टर्म्स में बात करें तो जो northern America, northern American continent है या रीजन है वो सबसे ज्यादा अर्बनाइज्ड एरिया देखने को मिलता है पूरे वर्ल्ड में, जो कि 82% population वहां पे अर्बन एरियाज में वो रहते हैं, ठीक। इसके बाद हमारा लैटिन अमेरिका एंड कैरेबियन आ जाएगा, जहां पे 81%, तीसरे नंबर पे हमारा यूरोप आ जाएगा विद 74%, फिर ऑस्ट्रेलिया 78%। और एशिया की अगर हम बात करें तो एशिया में 50% ऑफ population अर्बन एरियाज में रहती है। और सबसे कम अगर हम देखें तो अफ्रीका में, अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में, जहां पे 43% के अराउंड जो population है वो अर्बन एरियाज में देखी जाती है, ठीक। तो इस तरीके से, इस तरीके से हमने पिछले 5 सालों के क्वेश्चंस देखे जो हमारे एग्जाम्स में पूछे गए हैं। इसके बेस पे ये क्वेश्चंस आगे भी रिपीट हो सकते हैं और होते आए हैं, ठीक है। तो आप इसको पूरा देख सकते हैं। और इसके अलावा जो पिछले सेशंस लिए गए Census के, चाहे वो इंडिया के Census की बात हो चाहे उत्तर प्रदेश के Census की बात हो, उसको डिटेल, डिटेल में जो है डिस्कस किया गया, आप उसको जरूर देखें, ठीक। तब तक के लिए धन्यवाद।